Hello students, good morning to all of you. हम इंश्योरेंस कंपनी को डिस्कस कर रहे थे कल, हमने कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस किया था। आज हम उसी डिस्कशन को कैरी फॉरवर्ड करेंगे, कुछ और क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और लास्ट में हम क्या करेंगे, जो लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है कैसे वो अपनी प्रॉफिट को कैलकुलेट करती है उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले क्वेश्चन को रीड करते हैं। आपको क्या दिया हुआ है, हैप्पी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी का बैलेंसेस दिए हुए हैं 31 मार्च 2003 के। उसके बाद आपको क्या दिया हुआ है, कुछ एडजस्टमेंट दी हुई है। सबसे पहले देखो, मैं क्वेश्चन बाद में शुरू करवाऊंगी। सबसे पहले आप लोग क्या करोगे, वीडियो को पॉज करके पहले पूरे क्वेश्चन को देखोगे कि आपके अकॉर्डिंग किस चीज़ का ट्रीटमेंट क्या होने वाला था, उसके बाद ही आप लोग मेरी सुनोगे, क्योंकि जब आपको खुद को खुद की तरफ से एफर्ट करोगे तब आप लोगों को ज़्यादा क्लियर होगा एज़ कंपेयर टू सिर्फ मेरी सुनते जाओ। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं, एक बार सबसे पहले एडजस्टमेंट पढ़ लेते हैं सारी की सारी। आपको क्या करना है, बैलेंसेस दिए हुए हैं, इससे आपको कंपनी की बैलेंस शीट बनानी है, रिवेन्यू अकाउंट बनाना है, बैलेंस शीट बनानी है, रिवेन्यू अकाउंट बनाना है तो प्रॉफिट एंड लॉस तो हमें बनाना ही पड़ेगा, तभी हमें पता चलेगा बैलेंस शीट के अमाउंट का। Claim less reassurance outstanding at the end of year, यानी आपको क्लेम से रिलेटेड दिया हुआ है, अभी सिर्फ इतना ध्यान रखते हैं। एक्सपेंसेस से रिलेटेड आपके पास एडजस्टमेंट है, फिर आपको डेप्रीसिएशन दिया हुआ है बिल्डिंग का, डेप्रीसिएशन फर्नीचर का और टैक्स दिया हुआ है 110 लाख का। उसके बाद आपको प्रीमियम और कमीशन से रिलेटेड एडजस्टमेंट दी है एंड लास्ट में आपको इंटरेस्ट, डिविडेंड एंड रेंट से रिलेटेड एडजस्टमेंट दी हुई है। अब एक एक आइटम को उठाते हैं। सबसे पहले आपको दिया हुआ है क्लेम दिया हुआ है क्लेम लेस रीएश्योरेंस। देखो रीएश्योरेंस का जो क्लेम होता है वो तो हमें लेस ही करना होता है, यानी कि आपको क्या करना होता है, यानी जो दूसरी पार्टी आपको क्लेम पे करेगी जिससे आपने रीएश्योरेंस करवाया है, री इंश्योरेंस करवाया है, तो ये बात इन्होंने सही किया हुआ है। ये सिर्फ आपको वैसे कंफ्यूज करने के लिए बताते हैं कि इसमें से रीएश्योरेंस लेस है, ऑलवेज ये करेक्ट दिया होता है। आपको दिया गया है बाय डेथ 2200 है और बाय मैच्योरिटी 1500 है। इन्हें कहाँ लेके जाओगे, फोर्थ शेड्यूल बेनिफिट्स पेड में। अब इसके बारे में कुछ एडजस्टमेंट भी थी। एडजस्टमेंट में लिखा हुआ था claim less reassurance outstanding at the end of year, by death इतना है और बाय मैच्योरिटी इतना, यानी आपको क्लोजिंग का आउटस्टैंडिंग दिया हुआ है। क्लोजिंग का आउटस्टैंडिंग को क्या करते हैं हम, ऐड करते हैं, यानी बाय डेथ वाले में 600 को ऐड कर दोगे और बाय मैच्योरिटी वाले में 400 लाख को। यानी आपको क्या करना है, बेनिफिट्स पेड का शेड्यूल बनाना है, क्लेम बाय डेथ वाले में 600 को ऐड कर देना है और बाय मैच्योरिटी वाले में 400 को। अब आगे बढ़ते हैं, एन्यूटी दी हुई है, ये कहाँ आती है, benefits paid schedule 4, furniture and office equipment. देखो फर्नीचर एंड ऑफिस इक्विपमेंट की कॉस्ट आपको 250 दी हुई है और साथ में लिखा हुआ है कि इसमें से 40 लाख जो है वो है जो इस साल परचेज किए गए थे। देखो मैंने आपको एक बात पहले नहीं बताई थी जानबूझ के कि आपने अगर नोटिस किया हो तो जो आपका शेड्यूल होता है फिक्स सेट का, वहाँ पर आप ऑलवेज क्या करते हो, ओपनिंग बैलेंस को अलग दिखाते हो, फिर एडिशन दिखाते हो, फिर कुछ डिडक्शन हो यानी डेप्रिसिएशन वगैरह की वो दिखाते हो और लास्ट में आप क्लोजिंग बैलेंस पे पहुँचते हो। तो आपको क्या करना पड़ेगा यहाँ पर कि आपको चाहे पता है कि ओवरऑल आपकी जो डेप्री जो फर्नीचर है उसकी वैल्यू 250 है, बट आपको क्या दिखाना पड़ेगा कि साल के ओपनिंग में आपकी 210 थी और फिर आपने 40 लाख की परचेज़ की है और फिर आपकी क्या हुई है लास्ट में 250 हुई है। यानी आप डायरेक्ट 250 नहीं लिखोगे, जबकि बल्कि जो शेड्यूल बनाओगे तो वहाँ पर फर्नीचर का दिखाते हुए पहले 210 दिखाओगे, फिर उसमें 40 ऐड दिखाओगे, तब जाके आपका 250 आएगा। डेप्रिसिएशन की एडजस्टमेंट होगी उसको हम बात कर लेंगे उसके बारे में, बट यहाँ पर मेन बात यह है कि आपको 250 को क्या करना है, 210 को अलग दिखाना है और 40 को उसमें ऐड करके दिखाना है। अब डेप्रिसिएशन दिया हुआ था फर्नीचर का 15 लाख, तो आप इसको क्या कर दोगे, डेप्रिसिएशन को दो बार ट्रीटमेंट होगा, एक बार प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में एज अ डेप्रिसिएशन लेस कर दोगे और दूसरी बार क्या करोगे, आपके फर्नीचर में से लेस कर दोगे। फिर आपको दिया हुआ है printing and stationery. Printing and stationery क्या होगा आपका, प्रॉफिट एंड लॉस से एक्सपेंस है, यानी डायरेक्टली रिलेटेड तो नहीं है, तो आप इसको क्या कहाँ लेके जाओगे, प्रॉफिट एंड लॉस में। Cash with bank on current account यानी शेड्यूल 11 जो हमारा cash with cash and bank balance का है उसमें जाएगा। Cash and stamp in hand ये भी वहीं जाएगा। सरेंडर्स हैं ये आप कहाँ लेते हो, बेनिफिट्स पेड में यानी शेड्यूल 4 में जाएगा। कमीशन दिया हुआ है शेड्यूल सेकंड में जाएगा। Expenses of management direct expense मानते हो यानी ऑपरेटिंग एक्सपेंस शेड्यूल 3 में जाएगा। सन्ड्री डिपॉजिट दिए हुए हैं विद इलेक्ट्रिसिटी कंपनी, यानी आपने डिपॉजिट किया हुआ है एडवांस में कुछ इलेक्ट्रिसिटी कंपनी के पास, तो ये क्या है आपके लिए असेट है, तो यह कहाँ जाएगी, आपकी अदर असेट के शेड्यूल में जाएगी। एडवांस पेमेंट है इनकम टैक्स की, तो ये क्या हो जाती है, ये आपके प्रोविज़न में जब आप प्रोविज़न वाला शेड्यूल बनाओगे तो इनकम टैक्स का जो प्रोविज़न होगा उसमें से लेस होगी कि आपने क्या किया हुआ है, कुछ टैक्स को एडवांस पे किया हुआ है। जो प्रोविज़न फॉर टैक्स बनाओगे उसमें से एडवांस पेमेंट ऑफ टैक्स आप लेस कर दोगे। उसके बाद आपको दिया हुआ है sundry debtors, other asset, agent balances, ये भी other asset, income tax paid, income tax जो पे किया है ये, ये आपका कहाँ जाता है, ये आपका प्रॉफिट एंड लॉस में जाता है कि आपने क्या किया है, 950 ही है, 950 का क्या किया है, इनकम टैक्स पे किया है, तो आप इसको क्या कहाँ लेके जाओगे, आपके प्रॉफिट एंड लॉस में, जहाँ पर आप लेस करते हो टैक्स। लोन ऑन मॉर्टगेज यानी आपके पास किसी की प्रॉपर्टी मॉर्टगेज आई है, यानी आपने किसी को लोन दिया होगा तो ये आपके लोन के शेड्यूल में आएगा। लोन एंड पॉलिसी ये भी लोन के शेड्यूल में जाएगा। सन्ड्री इन्वेस्टमेंट है 52,000 की। देखो वैसे तो इन्वेस्टमेंट कहाँ जाएगी, शेड्यूल 8 में जो इन्वेस्टमेंट वाला है, लेकिन इसके ब्रैकेट में लिखा हुआ है कि इसमें से 250 लाख वो पैसे हैं जो कि आपके रिजर्व बैंक के पास डिपॉजिट है, यानी ये नॉर्मल एक डिपॉजिट है, तो आप इस डिपॉजिट को कहाँ लेके जाओगे, ये 250 तो आपके जाएंगे अदर असेट में, यानी आपका किसी के पास सिर्फ डिपॉजिट पड़ा है रिजर्व बैंक के पास, और बाकी के जो 51 थाउजेंड सेवन फिफ्टी बचेंगे, वही आप इन्वेस्टमेंट में लेके जाओगे। बिल्डिंग दी है, बिल्डिंग का ट्रीटमेंट में आपको बताया हुआ है कि पिचासी लाख इस साल ऐड हुए हैं, तो सेम आपको करना है। फिफ्टी फोर हंड्रेड की बजाय आपको फिफ्टी थ्री हंड्रेड फिफ्टीन लिखना है, फिर उसमें एटी फाइव को ऐड करके दिखाना है कि अब आपके पास कितने हो गए हैं, फिफ्टी फोर हंड्रेड हो गए हैं। देन आपको शेयर कैपिटल दी है, शेयर कैपिटल के शेड्यूल में चली जाएगी। लाइफ एश्योरेंस फंड दिया है, बिगिनिंग ऑफ ईयर का ये आपका डायरेक्ट बैलेंस शीट में जाता है। प्रीमियम लेस रीएश्योरेंस दिया है, यानी आपके प्रीमियम की अमाउंट है, ये शेड्यूल वन में जाएगी। इसके बारे में आपकी एडजस्टमेंट भी थी कि प्रीमियम आपका क्या है, आउटस्टैंडिंग है 2028 लाख का आउटस्टैंडिंग है, यानी हम क्लोजिंग का मानेंगे। एक बार तो प्रीमियम आउटस्टैंडिंग क्या प्रीमियम में ऐड हो जाएगा, और दूसरी बार आपका कहाँ पर जाता है ये प्रीमियम आउटस्टैंडिंग, यानी आपकी अदर असेट है, आपको प्रीमियम मिलने वाला है फ्यूचर में, तो आप क्या कर दोगे, इसे अदर असेट के शेड्यूल में मेंशन कर दोगे। उसके बाद आपको दिया है क्लेम के बारे में कि आपके क्लेम क्या हैं, नाइन हंड्रेड आउटस्टैंडिंग दिए हुए हैं बिगनिंग के, बाय डेथ के 900 और बाय मैच्योरिटी के 1600। देखो क्लेम का बाकी ट्रीटमेंट तो हम कर चुके थे, यहाँ पर आपको क्या दिए हुए हैं, आउटस्टैंडिंग दिए हुए हैं बिगनिंग वाले, तो बिगनिंग वाले को क्या करते हैं हम, लेस करते हैं। तो आप इनको क्या करोगे, लेस करोगे, जो आपका क्लेम का अमाउंट वहाँ पर आया था जब हमने पहले कैलकुलेशन की थी उसी में से इनको बिगनिंग वालों को लेस कर दोगे। क्रेडिट बैलेंस है आपका जिसकी अब तक एडजस्टमेंट नहीं हुई है, तो आप इसको क्या करोगे, करंट लायबिलिटी में ले जाओगे। कंसीडरेशन फॉर एन्युटी ग्रांटेड ये आपकी अदर इनकम है जो कि आपके रिवेन्यू अकाउंट में आएगी क्योंकि डायरेक्टली रिलेटेड है। इंटरेस्ट डिविडेंड एंड रेंट ये आपकी जाएगी प्रॉफिट एंड लॉस में की इनकम में, और इसके बारे में एडजस्टमेंट थी कि interest dividend and rent outstanding तो है तीस लाख का, और जो एक्रू हो चुका है और ड्यू नहीं हुआ है वो तीन सौ पचास लाख का है। दोनों का ट्रीटमेंट सेम होगा, यानी दोनों ही इनकम है जो अभी तक मिली नहीं है बट हमारी है, तो दोनों ही क्या है, एक तो आपकी अदर सेट में जाएगी एज इनकम है, और बाकी एक बार क्या होगी आपके इंटरेस्ट एंड डिविडेंड में ऐड हो जाएगी। उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन एंड अदर फी दी है, ये आपकी प्रॉफिट एंड लॉस की इनकम है। सन्ड्री डिपॉजिट है आपके पास, सन्ड्री डिपॉजिट यानी आपकी क्या है, आपकी के पास किसी के आप ये मान के चलोगे अगर आपको नॉर्मल डिपॉजिट दिया है कि किसी ने आपके पास पैसा जमा करवाया होगा तो ये क्या है, आपकी करंट लायबिलिटी है। टैक्स का प्रोविज़न है थ्री हंड्रेड का। देखो टैक्स से रिलेटेड हमारे पास काफ़ी सारी आइटम हो गई। हमें पता है कि जो टैक्स है ऑलवेज प्रोविज़न हम क्यों बनाते हैं, ताकि जो टैक्स हमें जब पे करना होना तो हम उस प्रोविज़न का यूज़ कर सके सबसे पहले टैक्स को पे करने के लिए। आपको ऊपर बताया गया था कि जो आपने टैक्स पे किया है वो नाइन हंड्रेड का किया है, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे बताया हुआ है कि आपको 110 लाख का प्रोविज़न बनाना है टैक्स का। जो 110 लाख का प्रोविज़न बनाना है यानी फ्यूचर में मेंटेन करना है तो उसकी ट्रांजैक्शन क्या होनी चाहिए, एक बार तो प्रोविज़न में आना चाहिए और एक बार आपका प्रॉफिट एंड लॉस में होना चाहिए। यानी आपको टोटल 900 तो पे करना है टैक्स, 110 का आपके पास प्रोविज़न बचा होना चाहिए, यानी टोटल आपको 1010 रुपीज़ चाहिए टैक्स के प्रोविज़न में, जिसमें से आपके पास पिछले साल का प्रोविज़न पड़ा था 300 का, तो सबसे पहले आप उसे यूज़ करोगे। यानी आप जो अब की बार पैसा आपको चाहिए वो क्या आ जाएगा सेवन हंड्रेड टेन, यानी जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाओगे वहाँ पर तो आपका प्रॉफिट जो लेस होगा वो सेवन सिक्सटी, ओके ठीक है, यहाँ पर नाइन फिफ्टी था। तो आप क्या करोगे, जो प्रोविज़न बनाओगे आपके प्रोविज़न के शेड्यूल में, वहाँ पर तो आपको 110 ही लिखना है क्योंकि आपने प्रोविज़न फ्यूचर में तो इतना ही रखना है। और जो आप ट्रांजैक्शन करोगे प्रॉफिट एंड लॉस में, वहाँ पर आप टैक्स लेस करोगे 760 का, क्योंकि 950 इस बार का था, इस बार पे किया है आपने, 110 आपको बचाने हैं, यानी 1060 आपको टोटल चाहिए थे, 300 आपने पिछली बार का प्रोविज़न यूज़ कर लिया होगा, तो अब आपको जो टैक्स की पेमेंट करोगे वो 760 की करोगे अपने प्रॉफिट्स में से, यानी आप 760 को लेस करोगे। देन आपको प्रीमियम के डिपॉजिट्स दिए हुए हैं, यानी आपके पास एडवांस में किसी ने प्रीमियम जमा करवाया हुआ है तो वो आपके लिए क्या है, एडवांस की इनकम हमारी लायबिलिटी होती है, करंट लायबिलिटी में जाएगी। Sundry creditors current liability, contingency reserves reserve है तो आपकी रिजर्व एंड सरप्लस में जाएगी। Furniture and office depreciation account है, देखो अगर ये सिंपल डेप्रिसिएशन होता तो डेप्रिसिएशन को हम प्रॉफिट एंड लॉस में लेके जाते हैं, बट ये डेप्रिसिएशन अकाउंट है, यानी ये एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन है। और एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन क्या करते हैं, या तो लायबिलिटी में दिखाते हैं या तो रेस्पेक्टेड जो असेट होती है उसमें से लेस करते हैं। तो हम क्या करेंगे, जो असेट है फर्नीचर उसमें से इसको लेस कर देंगे, यानी ये फोर्टी भी जो नीचे वाला डेप्रिसिएशन था फिफ्टीन लाख, उसके साथ ये फोर्टी भी लेस हो जाएंगे। ऐसे ही बिल्डिंग डेप्रिसिएशन अकाउंट के थ्री हंड्रेड हैं, ये भी अकाउंट है तो भी ये एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन है, और पैंतालीस लाख नीचे थे, यानी three three hundred forty five lakh आपके क्या हो जाएंगे, लेस हो जाएंगे आपके एज ए डेप्रिसिएशन बिल्डिंग में से। कोई और एडजस्टमेंट फर्स्ट हो गई है, एक्सपेंसेस की हमने नहीं की एडजस्टमेंट करते हुए, एक्सपेंसेस दिए हुए थे आपको थर्टी वन हंड्रेड के एक्सपेंसेस थे, इसमें से आपको बताया हुआ है सिक्सटी लाख आउटस्टैंडिंग है और फिफ्टीन लाख प्रीपेड है। तो आउटस्टैंडिंग वाले को तो आप क्या कर देते हो, ऐड कर देते हो, और क्योंकि ये आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस हैं आपके तो इसका मतलब ये क्या है, आपको भी पे करने हैं, तो ये आपकी करंट लायबिलिटी हो गई। फिर आपके प्रीपेड एक्सपेंसेस दिए हुए हैं पंद्रह लाख, तो एक बार तो आप इनको लेस कर दोगे क्योंकि ये इस बार के एक्सपेंस नहीं है, और दूसरी बार प्रीपेड एक्सपेंसेस आपकी असेट होती है तो आप इसको अदर असेट में लेके जाओगे। उसके बाद थर्ड ट्रांजेक्शन हम कर चुके हैं, फोर्थ कर फोर्थ की हमने कमीशन की ट्रांजैक्शन भी नहीं की। कमीशन में आपको दिया हुआ था ऊपर कि आपका कमीशन है टू फिफ्टी और आपको नीचे दिया है कमीशन आउटस्टैंडिंग। देखो प्रीमियम आउटस्टैंडिंग था और उसी के ऊपर कमीशन था पैंसठ लाख का, यानी कमीशन भी आपका आउटस्टैंडिंग है, कमीशन आपका आउटस्टैंडिंग है, एक बार तो कमीशन में ऐड हो जाएगा और एक आपको क्या करना है, फ्यूचर में अभी कमीशन देना है तो आउटस्टैंडिंग कमीशन आपके लिए करंट लायबिलिटी है, तो दूसरी बार ये करंट लायबिलिटी में चला जाएगा। बाकी सारी ट्रांजेक्शन हम कर चुके हैं।
सबके टोटल करोगे, जो यहाँ पर बैलेंस आएगा उसे प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफ़र करोगे। उसके बाद टैक्स वगैरह लेस करने के बाद कोई अप्रोप्रिएशन नहीं था तो यहाँ पर जो बैलेंस बचेगा वो आपका चला जाएगा फंड्स फॉर फ्यूचर अप्रोप्रिएशन में। लाइफ इंश्योरेंस फंड आपको बैलेंस शीट में दिया हुआ था, सारे हेड्स के टोटल को लेके आओगे और लास्ट में क्या करोगे, टोटल करोगे। कुछ भी नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है। फिफ्थ और सिक्स क्वेश्चन भी आप लोग खुद ट्राई करोगे क्योंकि उनमें कोई भी न्यू पॉइंट नहीं है, बिल्कुल सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। कोई प्रॉब्लम हो तो मुझसे पूछ लेना, बट ट्राई आप लोग करोगे। अब हम एक टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं कि लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस अपना प्रॉफिट कैसे निकालता है। प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है, आपको सिर्फ ये थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से समझना है कि ये होता क्या है। देखो, हमें पता है कि जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस है वो एक्चुअल प्रॉफिट जो है पूरा लाइफ इंश्योरेंस का नहीं बता पाता, क्योंकि लाइफ इंश्योरेंस में देखो आपको किसी को जो पैसा देना है वो कई साल बाद देना है। कईयों का प्रीमियम जो है आपने पॉलिसी आज इशू की हुई है, उनका प्रीमियम अभी आगे आने वाले ईयर्स में मिलेगा। तो ऐसे में आपका जो प्रॉफिट एंड लॉस है वो एग्जैक्ट प्रॉफिट नहीं बताता कि आपकी इंश्योरेंस कंपनी इस टाइम प्रॉफिट में चल रही है या लॉस में। उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, एक सेपरेट मेथड फॉलो करना पड़ता है। और जो ये काम होता है वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स वर्क होता है, कोई पर्सन जो है बहुत इजीली इस काम को नहीं कर सकता। इसके लिए ऑलवेज एक्सपर्ट को अपॉइंट किया जाता है और जिन एक्सपर्ट्स को इसके लिए अपॉइंट किया जाता है उनको बोला जाता है एक्चुरीज। और क्योंकि ये वैल्यूएशन आपके एक्चुरीज करते हैं इसीलिए इस वैल्यूएशन का नाम है एक्चुरियल वैल्यूएशन। यानी प्रॉफिट को जब लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस के प्रॉफिट को निकाला जाता है तो उस मेथड को हम बोलते हैं एक्चुरियल वैल्यूएशन। ये लोग क्या करते हैं वैल्यूएशन करने के लिए कि वो पहले पता लगाएंगे कि फ्यूचर में हमें कितनी लायबिलिटी देनी है और उसकी प्रेजेंट वैल्यू क्या है। यानी सबसे पहले निकाली जाएगी present value of future liability, यानी जो फ्यूचर में आप लायबिलिटी आपको पे करनी है, अगर उनकी आज की वैल्यू देखें कि आज के अकॉर्डिंग वो कितने रुपए बनते हैं, तो वो उसमें से माइनस कर देंगे प्रेजेंट वैल्यू ही किसकी, फ्यूचर में मिलने वाले प्रीमियम की। यानी फ्यूचर में आपको किसी भी इंश्योरेंस पॉलिसी पे जितनी पेमेंट करनी पड़ेगी उसमें से अगर आप उनकी प्रेजेंट वैल्यू फ्यूचर के प्रीमियम की लेस कर दोगे तो आपके पास आ जाएगी नेट लायबिलिटी क्या है आपकी इंश्योरेंस कंपनी की। अभी प्रॉफिट नहीं आया, फ्यूचर की लायबिलिटी में की प्रेजेंट वैल्यू में से फ्यूचर के प्रीमियम की प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेस कर दोगे तो आपको पता चल जाएगा नेट लायबिलिटी कितनी है आपकी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी की। उसके बाद जब हम क्वेश्चंस कर रहे थे आपने देखा होगा एक तो हमारे पास आते हैं फंड्स फॉर फ्यूचर अप्रोप्रिएशन, जो आप कहाँ से आते हैं, आपके प्रॉफिट एंड लॉस से ट्रांसफ़र होते हैं, और दूसरा आपके पास एक फंड होता है लाइफ इंश्योरेंस फंड।
तो आपकी इंश्योरेंस कंपनी क्या करेगी, ये दोनों क्या हैं, इंश्योरेंस के काम के लिए बनाए गए पैसे हैं जो इंश्योरेंस कंपनी के पास पड़े हैं, तो इन दोनों के टोटल से वो नेट लायबिलिटी को कंपेयर करेगी। जितना ज़्यादा, जो चीज़ ज़्यादा होगी, मान लो अगर उनका जो ये फंड है वो ज़्यादा है आपकी नेट लायबिलिटी से, इसका मतलब कंपनी प्रॉफिट अर्न कर रही है, और वो प्रॉफिट कितना होगा इन दोनों के टोटल में से जब आप नेट लायबिलिटी को लेस करोगे, यानी कितना हमारे पास प्रॉफिट है, टोटल पैसा कितना है, उसमें से देना कितना है, तो आपका क्या आ जाएगा, प्रॉफिट आ जाएगा, और रिवर्स केस में आपका क्या आ जाएगा, लॉस आ जाएगा। ठीक है, आपको सिंपल है, present value of future liability में से present value of future premium less करोगे तो नेट लायबिलिटी आएगी, यानी कितना पैसा भी पे करना है आपकी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी को। उसको अगर आप पूरे फंड्स फॉर फ्यूचर अप्रोप्रिएशन और लाइफ इंश्योरेंस फंड जो दोनों फंड है उनसे कंपेयर करोगे तो आपको पता चल जाएगा आपकी जो इंश्योरेंस कंपनी है उसका प्रॉफिट टोटल कितना है। देखो यही दिया आपको, present value of future liability में से present value of future premium less करोगे तो आपके पास नेट लायबिलिटी आएगी कि मान लो अगर आपके पास 800 करोड़ की फ्यूचर लायबिलिटी है और 200 करोड़ का फ्यूचर प्रीमियम है, यानी आपकी नेट लायबिलिटी 600 करोड़ है। जब आप इसको कंपेयर करोगे लाइफ एश्योरेंस फंड और फंड्स फॉर फ्यूचर अप्रोप्रिएशन के साथ, तो आपको पता चल जाएगा कि आपके पास कितना, आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके पास सरप्लस कितना है या डेफिशिट कितना है। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक है आपका डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सरप्लस रेगुलेशन, यानी कि जो सरप्लस आपकी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी के पास होता है वो उसको डिस्ट्रीब्यूट कैसे करती है, यानी अपने शेयर होल्डर के बीच में कैसे बांटती है। देखो जो आपकी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है उसे ऑलवेज क्या करना पड़ता है, पार्टिसिपेटिंग जो शेयर पॉलिसी होल्डर है उनके लिए अलग फंड बनाना पड़ता है और जो आपके नॉन पार्टिसिपेटिंग है उनके लिए अलग। अगर वो अलग अलग फंड नहीं बनाती है तो मान लिया जाएगा कि जो उन्होंने फंड बनाया है वो किसके लिए है, आपके पार्टिसिपेटिंग पॉलिसी होल्डर के लिए है। अगर वो क्या कर रही है, नॉन पार्टिसिपेटिंग के लिए अलग से फंड बना रही है, तो ऐसे में उसे एक्चुरियल वैल्यूएशन से जितना भी पैसा आएगा उतना, जितना यानी जितना भी सरप्लस आएगा उतना ही पैसा क्या रखना पड़ेगा, रिजर्व में रखना पड़ेगा, बाकी सारा वो डिस्ट्रीब्यूट कर सकती है। और अगर वो पार्टिसिपेटिंग वालों के लिए सिर्फ मेंटेन कर रही है तो उसे क्या करना पड़ेगा, वो अपने सरप्लस का सिर्फ वन नाइन्थ ही पॉलिसी होल्डर के लिए अलग से रखेगी और कभी भी वो टेन परसेंट से ज़्यादा शेयर होल्डर को डिस्ट्रीब्यूट नहीं करेगी। ठीक है, सिंपल सा टॉपिक है, सिर्फ थ्योरी पर्पज से है, सब पढ़ के देख लेना, कुछ ना समझ आए तो पूछ लेना। इसी टॉपिक के साथ आपका लाइफ इंश्योरेंस कंपनी ख़त्म होता है। कल से हम बात करेंगे जनरल इंश्योरेंस की कि जनरल इंश्योरेंस कंपनी अपने अकाउंट्स कैसे मेंटेन करती है। Thank you.